शारदीय नवरात्र की शुरुआत गुरुवार से हो गई है। भक्त नौ दिनों तक माता रानी की कथाओं और उनके भजनों में खुद को लीन रखेंगे। ऐसे में हमने Patna के नौलखा मंदिर की तस्वीर आपको दिखाई थी, जहां 28 सालों से नागेश्वर बाबा अपने सीने पर कलश स्थापित करते आ रहे हैं। खास बात यह है कि देवी मां के इस भक्त के दर्शन करने के लिए बिहार के कोने-कोने से लोग आते हैं। नौलखा दुर्गा मंदिर में नागेश्वर बाबा अपने सीने पर 3 से 12 अक्टूबर तक कलश रखेंगे। इस दौरान वह अन्न, जल व अन्य क्रियाओं का त्याग रखेंगे। इस बीच Jehanabad की भी तस्वीर आई है, जहां शारदीय नवरात्र को लेकर हर तरफ भक्ति का माहौल बना हुआ है। माता रानी को मनाने के लिए भक्त पूरे भक्ति भाव से आराधना करने में जुटे हैं। इसी कड़ी में जिले में काजी दौलतपुर में एक माता का भक्त राकेश कुमार ने अपने सीने पर नौ कलश रखकर माता की आराधना कर रहा है। उन्होंने कहा कि एकाएक मेरे मन में यह भक्ति भाव जागा कि मां दुर्गा का कलश स्थापना करूं और वह भी अपने सीने पर कलश रखकर माता की आराधना करूं। यह बात मैंने अपने परिवार वालों से किया तो परिवार वालों ने ऐसा करने से मना किया, लेकिन मां दुर्गा ने मेरे मन में हौसला बढ़ाया कि यह कार्य कर सकूं, इसलिए मैं मां दुर्गा की आराधना अपने सीने पर नौ कलश रखकर कर रहा हूं। नौ दिनों तक व्रत रखूंगा।
शुरू किए हैं।
हमको अपरूपी मन में एक लालसा आया कि हम माता को अपने सीने पर कलश यात्रा के लिए जागरूकता हुए।
कलश लेके सीने पर।
हाँ। और इस करने से हमको खूब अच्छा लग रहा है, कोई कठिनाई नहीं है।
ये कितने दिन तक ये कलश आप लेके रहेंगे?
ये रहेगी नौ दिन के लिए, यानी कि दसवीं को घर में हम लोग इस कलश से मुक्ति होगा।
वहीं जैसे ही आसपास के लोगों को इस बात की जानकारी मिली कि एक व्यक्ति अपने सीने पर कलश रखकर मां की आराधना कर रहा है, तो उसे देखने के लिए आसपास के लोग बड़ी संख्या में आ रहे हैं और उनकी पूजा अर्चना भी कर रहे हैं। नवरात्र शुरू होते ही पूरे जिले में भक्ति का माहौल कायम हो गया है। सभी जगह मां की आराधना की जा रही है। देवी मंदिरों में सुबह से ही श्रद्धालुओं का भीड़ लगा हुआ है। darsh news के लिए Jehanabad से पवन कुमार की रिपोर्ट।